फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel jazz fashion beauty में। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी ऐसे दस आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों के बारे में जो दूर करे सेहत की हर समस्या को। जैसे कि आयुर्वेद में स्वास्थ्य संबंधित जो समस्या होती है उसका इलाज मौजूद होता है और जो समस्या से राहत ही नहीं दिलाता हम सबको, बल्कि उसको जड़ से भी ख़त्म कर देता है। तो ऐसी दस आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों के बारे में आपको बताती हूँ, जो कि आपको बिना साइड इफ़ेक्ट के और आपके स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होगा और आपकी सेहत की समस्याओं से भी से भी आपको निजात दिलाएगा, जो कि आपके आगे जाके बहुत मदद भी करेगा और ये आपको बहुत आसानी से मिल जाएँगे दोस्तों। तो पहला है पुदीना। तो पुदीने की पत्तियाँ जो होती हैं वो खून साफ करती हैं, सिर के दर्द को ठीक करती है, खराब गले को भी राहत पहुंचाती है, उल्टियों को रोकती है और दांतों की दिक्कतों से भी आपको निजात दिलाती है। पुदीना जो होता है वो एंटीबैक्टीरियल भी होता है, जो शरीर में बैक्टीरिया पैदा होने से रोकता है। तो दोस्तों, आप पुदीना का यूज़ कर सकते हो। देखते हैं आप पुदीना वाले कितना फ़ायदेमंद है। दूसरा है हल्दी। तो हल्दी का इस्तेमाल हम लगभग सभी हिंदुस्तानी सब्जियों या खाद्य पदार्थों में करते हैं और इसकी जड़ों और पत्तियों में औषधि गुण होते हैं और इसमें सबसे अच्छी जो होते हैं वो एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं और इससे जोड़ों के दर्द, अर्थराइटिस, पाचन विकार, दिल और लीवर की समस्याओं से लड़ने की क्षमता होती है। यहाँ तक कि कैंसर सेल्स को भी ख़त्म करती है और स्किन को भी बहुत अच्छा बनाती है, है ना। तो आप हल्दी का भी उपयोग दोस्तों कर सकते हैं। <coughs> अगला है आपका लेमन ग्रास। ये आमतौर पर उत्तर भारत में उगाया जाता है और इसे चाय में डालकर पीने का चलन है। लेमन ग्रास शरीर, जोड़ों, सिर और मांसपेशियों के दर्द को से आपको निजात दिलाती है और स्ट्रोक से भी बचाती है दोस्तों। तो आप लेमन ग्रास का भी यूज़ कर सकते हैं। अगला है आपका सफ़ेद कमल। तो सफ़ेद कमल की पत्तियां जो होती हैं वो फूल, बीज और और जड़ों से हैजा, पेट की बीमारियां, कब्ज और आंखों के इन्फेक्शन का इलाज किया कर सकते हैं उससे। और सफ़ेद कमल के बीजों को भी आप बहुत अच्छी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि आपके बहुत काम आएगा दोस्तों। तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अगला है आपका गुलाब। तो गुलाब की पत्तियां खाने से दिल की सेहत बनी बनती है, सूजन घटती है, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और ब्लड प्रेशर कम होता है। तो गुलाब की पत्तियों से भी स्ट्रोक, मासिक पीड़ा, अपच और अनिद्रा से निजात आपको मिल सकती है दोस्तों।
अगला है आपका मेहंदी की पत्तियाँ। तो मेहंदी की पत्तियाँ जो होती है, वो मूत्र वर्धक होती है। वे दर्द को कम करती है और शरीर को डिटॉक्स करती है। कब्ज के इलाज में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है और छाले, अल्सर, चोट, बुखार, हेमरेज और मासिक दर्द से भी आपको मेहंदी की पत्तियाँ जो है होती हैं दोस्तों, वो आपको छुटकारा दिला सकती हैं। तो आप मेहंदी की पत्तियाँ आपको बहुत आसानी से मिल जाएगी दोस्तों तो आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं अपनी बहुत सी तकलीफ़ें दूर करने में, है ना? तो आप मेहंदी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला है आपका स्वजा। स्वजा को फालूदा में कूलिंग एजेंट के तौर पर डाला जाता है। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है और इनके सेवन से इम्यूनिटी बढ़ती है, ब्लड प्रेशर कम होता है और दिल की सेहत बनती है और इन्हें खाने से स्किन अच्छी होती है और सूजन घटती है दोस्तों। तो आप सोजा का भी इस्तेमाल कर सकते हो और ये आपको इजीली किसी भी स्टोर पर मिल जाएगा। तो आप सोजा का इस्तेमाल कीजिए। अगला है आपका दालचीनी। भारतीय मसालों में दालचीनी अहम है और इसके सेवन से दर्द कम होता है और अकड़न दूर होती है। ये किडनी को डिटॉक्स करता है और सांस संबंधित दिक्कतों को दूर कर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाता है। तो आप दोस्तों, दालचीनी का भी इस्तेमाल आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा दालचीनी आपके किचन में। <coughs> अगला है आपका इसबगोल। इसबगोल की भूसी कब्ज का अचूक इलाज है। यह एक तरह की घुट्टी है जो आंतों को रिलैक्स करती है और इसे पीसकर जोड़ों पर लगाने से जोड़ों के दर्द में भी आपको आराम मिलता है। तो जब भी आपको जोड़ों का दर्द हो तो आप इसबगोल की भूसी का यूज़ कर सकते हो दोस्तों। अगला है आपका कपूर। इस पौधे के अनगिनत फायदे होते हैं। इसकी छाल से बैक्टीरिया और फंगस से निजात मिलती है, दर्द से आराम मिलता है। यह आपके लिए बहुत का लाभदायक होता है और ये मासिक, मानसिक स्वस्थ को बढ़ाता है और कपूर के तेल से खांसी, दमा, हिचकी, लीवर की दिक्कतें और दांत के दर्द का भी इलाज किया जा सकता है। इसे मांसपेशियों या नसों का दर्द ठीक करने और डिप्रेशन का इलाज करने के लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये दस मैंने आपको बताए। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें। अगली वीडियो में आपको बताऊँगी इसके और भी अच्छे अच्छे उपाय इन दस तरह के जो मैंने बताए थे आपको। तो दोस्तों बाय, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, बाय।